न निंदति न च स्तौति, न हृष्यति न कुप्यति, न ददाति न गृह्णाति, मुक्तः सर्वत्र नीरसः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के सत्रहवें अध्याय का तेरहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, न निंदति न च स्तौति, अर्थात न निंदा करता है और न स्तुति, न हृष्यति न कुप्यति, अर्थात न हर्ष करता है न कुपित होता है, न ददाति न गृह्णाति, अर्थात न देता है न लेता है, मुक्तः सर्वत्र नीरसः, अर्थात मुक्त सर्वत्र नीरस होता है। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि जो व्यक्ति मुक्त हो जाता है वह ना तो किसी की निंदा करता है, ना ही किसी की स्तुति करता है, ना तो वो हर्ष करता है, ना ही वो कुपित होता है, और ना ही वो कुछ देता है, ना ही वो कुछ लेता है, वह सर्वत्र नीरस होता है। तो यहाँ पर नीरस होने को बताया जा रहा है कि नीरस होना किस प्रकार से जो है मुक्ति का संकेत है। और यदि हम वैसे देखें अपने सामान्य जीवन में तो लोग नीरसता को जो है एक नकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं, कहते हैं कि नीरस होना जो है तो ऐसा हो गया कि भाई जीवन में जो है <clears throat> आपके कोई रस ही नहीं है। तो ये जो बात है यहाँ पे वह क्योंकि ज्ञान के संदर्भ में बताया जा रहा है, इस कारण से इसको हमें समझना है। वास्तव में भक्ति जो है, भक्ति में एक रस होता है निश्चित ही, इसी कारण से भक्ति की एक अपनी महिमा है। और जो ज्ञानी होते हैं वह भी भक्ति की ओर वह भी भक्ति की ओर आकर्षित होते हैं। किंतु जब व्यक्ति को ज्ञान नहीं है और तब वह जब संसार में रस लेने का प्रयास करता है तो उसका जो रस लेने का प्रयास होता है संसार में, वह उसके लिए बाधक हो जाता है। अर्थात नीरस हो जाना अपने आप में बुरा नहीं है, परंतु संसार में रस लेना, संसार के प्रति नीरस हो जाना जो है उसका महत्व है। तो यहाँ पे जब नीरस बोला जा रहा है तो नीरस से यहाँ पे अर्थ ये नहीं है कि व्यक्ति जो है नीरस ऐसे ही हो गया, उसको अब किसी भी विषय में कोई कोई उसको रुचि नहीं है, ऐसा नहीं है। भगवत विषय में रुचि हो सकती है तब भी, और भगवत विषय में ही ज्ञान के पश्चात व्यक्ति रुचि लेना आरंभ करता भी है। परंतु जिस संदर्भ में यहाँ पे हमें बताया जा रहा है वो यही है कि संसार के प्रति व्यक्ति को नीरस हो जाना चाहिए। तो जो ज्ञानी होता है वह संसार के प्रति नीरस हो जाता है, और नीरस से यहाँ पे अर्थ यह है कि वह संसार में कुछ भी जो है उससे वह अपेक्षा नहीं रखता है। जैसे हम जब संसार में जीवित रहते हैं तो हम तो अलग-अलग रसों का यहाँ पे अनुभव करते हैं ना, कभी तो अच्छा रस होता है और कभी बुरा रस भी होता है। कभी जो है हम प्रसन्न होते हैं, हम उत्साहित होते हैं, तो वह एक मीठा रस होता है उसका। और कभी जो है हम दुखी होते हैं या हम कभी घबराए हुए होते हैं तो उसका जो है कड़वा रस होता है। तो ये जो रस है ये हम लेते हैं क्योंकि हमारी संसार में आसक्ति होती है इस कारण से। परंतु जो ज्ञानी व्यक्ति होता है उसकी संसार में आसक्ति है ही नहीं, तो ये जो भी रस इस संसार के हैं उससे उन पे कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता, वह इनके प्रति नीरस हो जाता है। और नीरस हो जाने से जो है, जो नकारात्मक हम सोचते हैं कि भाई व्यक्ति फिर प्रसन्न रहेगा ही नहीं, नीरस हो जाने से अर्थात अप्रसन्न रहने का ही एक अर्थ निकाला जाता है, किंतु बात वो वाली है नहीं। वास्तव में जो संसार के प्रति नीरस हो जाता है वह फिर उन रसों को का स्वाद को और अच्छे से अनुभव करता है वास्तव में, क्योंकि वह उस रस के भोग में जो है लिप्त होकर के बह नहीं जाता है, वह रस के भोग को जो है पूरी तरह से अनुभव करता है वास्तव में। तो ये एक सूक्ष्म बात है जो कि हम समझ नहीं पाते हैं। तो तो वो वो यहाँ पे है, ये सूक्ष्म बात है कि नीरस से जब हम अर्थ लेते हैं तो हम यही लेते हैं कि भाई जी उसके जीवन में तो कोई सुख ही नहीं रहा, फिर वो तो जीवन में जो है ऐसे ही बस रहता है, पड़ा रहता है। परंतु वो वाली बात नहीं है। जो व्यक्ति ज्ञान से जो है संसार के प्रति नीरस हो जाता है, वह कोई फिल्म भी यदि देखेगा तो उसमें वो कहीं अधिक रस लेगा एक सामान्य व्यक्ति के प्रति। जैसे आप देखिए कि जो डरावनी फिल्में होती हैं उनसे जो है कई बार बहुत लोग होते हैं जो कि भयभीत होकर के उनको देखते नहीं हैं कि अरे ये तो मैं तो घबरा जाऊंगा, मुझे तो डर लगेगा इसे देखने में। परंतु जो नीरस व्यक्ति है वह उसको देख भी लेगा और उससे प्रभावित भी नहीं होगा और फिर भी जो है उसका वो आनंद ले सकेगा क्योंकि वह नीरस है। तो इस प्रकार की अवस्था वास्तव में होती है कि जो फिल्में भी हम देखते हैं उनमें जो जो घटनाएं होती हैं, उनमें जो अच्छी घटनाएं होती हैं उनसे हम खुश होते हैं, और जो बुरी घटना होती है कई बार उनको फॉरवर्ड कर देते हैं कि यार ये क्या है। परंतु जो नीरस व्यक्ति है वह उन दोनों से ही प्रभावित नहीं होगा और वह वास्तव में उसका पूर्ण आनंद लेगा। तो ठीक इसी प्रकार से इस संसार में भी जो व्यक्ति नीरस हो जाता है वह फिर इस संसार के रसों का पूर्ण आनंद लेता है क्योंकि वह इन रसों से प्रभावित नहीं होता। वो वाली बात है जो कि यहाँ पे बताई जा रही है। ऐसा नहीं है कि यहाँ नीरस होने से यहाँ पे अर्थ है कि भाई व्यक्ति जो है एकदम पत्थर बन गया बस, वो भी एक है, वो पत्थर बन जाना भी एक है, परंतु पत्थर बनने के पश्चात वाली जो अवस्था होती है वो है कि जब वह अपनी इच्छा से जो है इससे इसमें इससे संलग्न होता है, जब जब वो अपनी इच्छा से होता है ना कि जो है ऐसे ही जो है अपने भावों से प्रभावित होकर के करे, नहीं, अपनी इच्छा से अपने भावनाओं पर नियंत्रण करके और तब जो है जब वह लगता है तो वह उस रस का अधिक आनंद लेता है, ना कि वह व्यक्ति जो कि इन इनका जो है स्वाद लेकर इनके भोग में लगे रहे। तो वो संदेश था यहाँ पर इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।